शिराप के नशे में कुछ लोगों ने एक दुकानदार को अगवा कर लिया और उसे खेत में बने टूवेल के कबरे में लिजाकर बूरी तरह से पीटा। मामला फत्यबाद के गाउन अहलिसदर का है। नशे में दूती लोगों ने दुकानदार को लाची डंडों से मारा और इतने में भी जब उन्हें तसल्ली नहीं हुई तो आरोपियों ने दुकानदार के सिर पर बियर की बोतले तक मारी और उसे अदमरा कर बेहोशी की हालत में छोड़कर मोके से फरार हो गए। मामने की जानकारी मिलने पर पुलिस मोके पर पोचें घुतना की सूचनाद दुकानदार के परजनों को दी इसके बाद दुकानदार को अस्पताल में भर्ती करा गया। दुकानदार ने होश में आने के बाद पूरी घटना पुलिस को बताई। पिरित के ब्यारों के अधार पर पुलिस ने मामरा दर्ज कर जान शूरू कर दी है। जानकारी के नुसार पिरित दुकानदार गाउ में ही ठेके के पास कर्फैक्षरी की दुकान चलाता है। देराज जब वो दुकान बंद करके जाने लगा तो शराप के नशे में धुथ कुछ लोग समान को लेकर उससे जगड़ा करने लगे। और जब दुकानदार बाइक पर जाने लगा तो आरोपयों ने उसे बाइक सहीत अगवा कर लिया और खेत में बने टुवल के कमरे में ले जाकर उसे बुरी तरह से मारा कि वो अधमरा हो गया। फिलहार पुलिस ने आरोपयों के खिलाफ मामला दर्च कर लिया है और पुलिस जल्दी आरोपयों को पकड़ने की बात कर रही है। वापस आया हो कैसे है मेरे को जान ने है। मैं तो यहां आकर देखा है मिया होगा ह। फिटल में आगया ह। पता निकिस दिना मारा है बहुत मारा है।